पहले इसके बारें प्लू मून के नाम से भी जाना जा रहा है कारण यह है कि यह कई सदियों के बाद हमको देखने को मिला है और आज जो चंदरवा है हमारी प्रित्वी के बहुत करीब है और इसमें ब्राइटनेस बहुत जादा है और इसका साइज भी हमको बड़ा दिखाई दे रहा है और आज पूर्ड चंद ग्रहन होने की वज़े से इसको सुपर ब्लू मून के नाम से भी हम इसको जान रहे हैं जैसे कि अभी यहाँ पर काफी लोग हैं इस घटना को देखने के लिए चिल्डरन साइंस सेंटर इंदॉर के द्वारा हमने यहाँ पर व्यश्था करीए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख पाएं ऐसी घटनाएं कई सद्यों के बाद होती हैं और देखने को मिलती हैं ऐसी अद्वुद घटना को हमको देखना चाहिए उसके गवा बनने चाहिए मैं राजिन सिंग्ग चिल्रन साइंस सेंटर इन तोर से तोड़ी देर के बास थे देख वाएं लाइफ थोड़ी थे थे लिए बास थोड़ी देर के बास अज़ी तोर इकाद बच्चे वो ऐसे धिफादी न बच्वाद वी शाड़ी डनाना है इसको इडाना मत में इतना इतना शाट अरए अरए अरह बटा शाट बना ना अभी देखे मत एसी बत आए खुसर टोस। इन आप कर दो आपक्षाद बनालो तरह बास हो गया बास कि अपने अपने अजी बटना होती है और एक नेचरल सप्राइज कर सकते हैं जो कि हमें आम तोर बिटकु दिखाई नहीं जैती है पिछले कई सारे सालों के बाद में करीब ऐब नाइंटीन एटी तू में लास्ताम में इस सरह का बैंड दिखाई दिखाई तिया था लेकिर इस बार हमें आज दिखाई जया है और क्या कुछ खा इसका कवर तो नहीं था ना? अज़ा गोलो नो पोजेक्टर हुझे चला गया था चुकिया था उचा किया उसका ही अज़ा गया था उसका ही